अंतरपुर की यूवक की दिनदहारे गोली मारकर हत्या करती गई है होली मिलने के बहाने ये आरोपी आये थे यूवक के सिर में गोली मार दी, एस्पी ने घटना सल का जाइजा भी लिया, सिटी गोत वाली थाना इलाकी की ये पूरी घटना काम जिक्र कर रहे हैं। गोली मार करके हत्या यूवक की की गई है, होली पर मिलने के बहाने ये आरोपी आये थे और उसकी दोरान ये वारदात को अंजाम उनकी दोरा दिया गया, सिर्वे गोली लेगी है, इलाज अभी जारी है, मैं आप किजेगा, इलाज जारी था, पर अब मौत हो चुकी है गोली के मिलने बहाने आए, यूवक और गोली मार दी और ये पूरा घटना करम जो है, सिसी टीवी क्यामरा में क्याद भी हुआ है, तस्वीरें आप देख रहे हैं, स्पी ने फिलहाल इस पूरे मामले में संग्याल ले लिया, साथी साथ घटना अस्थल का जायजा भी उनकी जिर्वारा लिया गया, पूली पर मिलने के बहाने यूवक आए, और सरमें गोली मार कर वहां से फरार हो गए, शायतरपुर काम जिक्र कर रहे हैं, दिंधारे यूवक पर गोली बरसाई गई, सरमें गोली लगी और मौत हो गई, ज्यादा जानकारी के लिए नरेंद्र पर हमार हमार से जुड़ गए है, नरेंद्र होली के पर पर गोली चली, यूवक की मौत हो गई, क्या था मामला बताईए? तमाम पुलिस के अथकारी होना है, घटना इस तलका जाजा लिया, जाजा लेने के बाद जो पीड़े पे, जो मितक के परजन है, उनकी जो जिकायत है, उनके जो जिन अप्चा की गई है, उनके द्वारा नामजाद रिपोर्ट कराई जा रही है, पुलिस ने इस पूरे मा पीसे हमारी बात हुए है, तो लोग तिवार के दिन भी यहाँ पर इस तरह का गोली कांड हट्या कांड होने की वज़ाए से लोग डरे हुए है, ठीक, बहुत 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 शुक्रिया, नरेंद्र। और चलिए बागे बढ़ेंगे, मुरेना का जिक्र करेंगे, खड़ी फसल से निकलने को लेकर विवाद हुआ, और गोलिया चली, ताबर तोड फाइरिंग की गई है, लाठी डंडे भी आपर चले हैं, गोली लगने से एक व्यक्ती की मौत हो गई, आपको बता दें, दोलो गंभी रूप से घायल भी हुए हैं, मौके बर पुलिस पहुची, नूराबाद थाना पुलिस पहुची, घायलों को जला अस्पताल में भरती कराया, नूराबाद थाना छेतर के विसैठा गाव की ये पूरी घटना है, गाव में दहिशत का माहूल है, जबसे ये ताबर तोड़ गोलियां चली हैं और एक व्यक्ति की मौत भी हुई है, साथी साथ कुछ घायल भी बताय जा रही हैं, मामला दर्च कर लिया गया है, आपियों की तलाश पुलिस कर रही है, जदा जानकारी के लिए सही हुगी हमें शर्मा मरसा जुड़ गए हैं, अमें तिया पर छोटी सी बात कोले करके तावर तोड़ गोलियां चली हैं, कौन थे वो लोग और उनके पास बंदू के कहां सियाई कैसे फायर किया, क्या कुछ सामने आपाया है शुरुआत इजाच में देखिए बिल्कोल रितू आपको बता दू कि आज खोली का त्योहार है तो लोग इंजोई करने में लगी हैं, लेकिन बिसेटा गाँ है नूरवाद थाना चेत्र का, वहां एक परिवार में आज मातम का, मातम पसर गया है, ऐसा मामला तब सामने आया है, जब खड़ी फसल में हो करके एक परिवार के दो लोग निकल रहे थे, इसी बात बोले करके, दूसरा पज़ आता है, जिसकी जमीन थी, वह और बिना पूछे, बिना कुछ कहे, तावर्टोर फाइरिंग कर देता है, और लाटी टेंडों से बाहर कर देता है, इस तोरान बजाने आता है, एक उसमें भी उसके साथ भी मार पीट की जाती है, इस पूरे गटना करम में एक ब्यक्ती की गटना इस्तल पर ही मौत हो जाती है, दो लोग गंबी रूफ से घायल हो जाती है, घायलों को उप्चार के लिए जिलास्ताल में बर्ती करा गया है, और मौके पर पहुची है, देशत का माहल बना हुआ है, पिलार अभी भी लोग जो ग्रामीर है वो सेवे हुए हैं, जिस तरह से फारिंग की है, ताबर तोड़ गोलियां यहां पर बरसाई गई हैं, क्या पहले के भी कोई आपराटिक रिकॉर्ड इनके दर्ज हैं, अब देखिए बिलकुल इस ब होते हैं, लाइसंसी बैद जो हतियार होते हैं, वो सभी ठाने में जबते हैं, फिर इस तरीके इतनी मात्रा में हतियार कहां से आये थी, क्योंकि एक साथ ही, एक दर्जन से अधिक फायर करना, तो इन सभी बिंदूओं को लेकर के भी पुलिस जाज कर रही है, फिलाल इस त उस ताथ में ही इस पश्ट हो पाएगा कि पुराना कोई पिवाद था क्या, ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया फिलाल, अमेद जानकारी को साजा करने के लिए, और चली बागे बढ़ेंगे, धार का जिक्र करेंगे, सड़क किनारे खड़े वाहन से टकरा गई, बाईक और नर्मंदा में ऐसनान कर ये अपने गाव लोट रहे थे, अपने गाव कोवर सी लोट रहे थे यूवक, और ये खटना का शिकार हो गए थे, सड़क के नारे खड़े वाहन से बाई टकरा गई, और तीन यूवक इस पर सबाग थे, जिनकी मौत हो गई, नर्मंदा ऐसनान कर कि अपने गाव वापस लॉट रहे थे अपने गाव कोभरसी से लोट रहे थे और इसी धुराई ये बड़ा हाथशा हो गया ज़ादा जम्तारी के लिए सखी होगी। खड़ी गाडी में ये बाइक सवार जागों से बड़ा हाथशा होगया। क्या कोछ शुरुवाती जांच में बताया जा रहा है क्या तेज रफतार ये बाइक रही होगी या नशे में ये यूवक्त है? जो है ग्राम धानी के पास में सड़क किनारे खड़े एक वागन से इनकी तेज रफतार वाइक जो है वो जोल्दा टक्कर हुई उसकी और उसके बाद में तीनों गंबी रूप से खायल हो गए और इसके बाद में तीनों की मौद भी हो गई वहीं इस पुरी गटना की सुचना मिलने के बाद में धामनो थाना पुलीस जो है वो मौके पर पहुंची और एम्बूलेंस को लाया गया वो तीनों की डेट बोड़ी को जो है धामनो के एस्पिताल ने पहुंचा आया गया जहां पर उनका पोस्ट मार्टम किया जा रहा ह और दामनो थाना पुलीस जो है इस पूरे मामले में आगे की कारवाई में भी जूटी हुई है तो यह पुल मिला के एक बड़ाशी दल्दनाक सड़क आस्ता हुआ है और जिसमें एक परिवार की खुशिया जो है वो पुरी जो है मातम में तब्दिल हुई है जी वाके वा वाहन कंधक खड़ा था वो भी क्या गलत जगा पर खड़ा था वहां के भी कोई लापरवाईया है जी बिल्कुल यह पुरी घटना जो हुई है ग्रामधानी में हुई हूई है और यहां पर कई धाबे हैं जिनके सड़क किनारे जो है वाहन जो होते हैं और इसी दोरान जो अपना वाहन को लेकर वहां से फरार हो गया उसकी भी चलाश पुलीस जो है अभी कर रही है और अभी फिलाल वहान जो है मिला नहीं है लेकिन पुलीस का ऐसा केना है कि जल्ली उसे भी जब तक कर लिया जाएगा बरामत कर लिया जाएगा जी जी ठीक ठीक नवीन बहुत चरित्र शंका में पत्नी को मौत के घाट उतार दिया गया पती के द्वारा पती ने पत्नी की हत्या कर दी बड़ी जानकार इस वक्त आपको दे रहे हैं गोली मार कर मौत के घाट उतार दिया उज्वेन काम जिक्र कर रहे हैं चरित्र शंका में पत्नी की हत्या पती के द्वारा की गई है, गोली मार करके मौत के घाट उताब दिया गया शियोपुर के बात करेंगे, जंबल नहर में बेकाबू आटो गिर गया और आटो में तीन यूवक डूब गये जो आटो गिरा उसमें तीन यूवक भी सवार थे, लोगों ने नहर में कूथकर तीनों को बचाया, कॉंग्रस विधायक बाबू जंडेल ने मदद किये उनकी और अपनी गाड़ी से तीनों को अस्पताल भी पहुँचाया, तीनों यूखकों की हालत अभी इस्थर बताई ज जा रही है, चंबल नहर में बेकाबू आटो गिर गया, उसमें तीन यूवक सवार थे, समय रहते हैं आसपास के लोगों ने उन्हें बचा लिया, उन्हें बहार निकाल लिया, और उसके बाद कॉंग्रस नेता ने अपनी गाड़ी में बढ़ा करके, कॉंग्रस विधायक ह इन्होंने मदद की उनकी और अपनी गाड़ी से तीनों को अस्पताल पहुंचाया, फिलहाल तीनों यूवक को की हालत इस्थर बताई जा रही है जबलपुर में तेज रफ्तार कार बेकाबू हो गई, नर्मनापुल से सो फीट नीचे जाग गिरी कार, कार चालख यूवक की मौके पर मौक हो गई, गलत दिशा में ये कार चला रहा था, बरेला थाना छेत्र का ये मामला है आई दन हम देखते हैं ऐसी तस्वीरें जब गलत तरह से ड्राइविंग जो है की जाती है लोगों की तरफ से राउंसाइट की बात करें, वर स्पीडिंग की बात करें और इसी बीच का ये हाथ से हम देखते हैं, एक और हाथ सा जबलपुर से सामती आया, कार चालक बड़े घटनागा शिकार हो गया, नर्मदा पुल में ये बेकाबू कार जा गिरी, तेज रफ्तार रही होगी ये गाड़ी, काबू में नहीं आई और बेकाबू होकर के गिर अधिकारी को गरफतार किया है, आरोपी CBI अधिकारी बनकर लोगों को सरकारी नौकरी का जहांसा दीता था और ठगी करता था, पुलस ने आरोपी के पैस से शपत पत्र, आरोपी का नियुक्ति पत्र, सहित 25,000 रुपए नगद और एक मुबाइल फोन भी बरामक किया, आर अधिवासी लाकों में ज़ाकर भोले भाले लोगों को अपने देखा गया कार्ड, तो कार्ड तो फरजी था, और फिर उनके बताया अनुसार पिर उनने F.I.R. दरजी किया थारे में, और विरेंदर कुश्राम को तलाश करके उसको विरफतार किया है प्रसिद जोते लिंग श्री महाकाले इश्वर में सुमवार सुभा भस मार्ती के दौरान गर्विक्रे में आख लग गई और इस दौरान पुजारी समें 14 लोग जुलस गए, जोने इलाज के लिए इस विलास्पताल में भरती कराया गया हाथसे की गंभीरता को देखते हुए जैन कमिशनर संजय गुक्ता विलास्पताल पहुंचे, उन्होंने घायलों का हाल चाल जाना तो वहीं कलेक्टर निवच कमार सिंग में मामले की मजिस्प्रियल जांच के नर्देश की दिये हैं जाक्ष्टीम में एडियेम अनुकल जैन, एडियेम रणाल, मीना जो की जल्द रिपॉर्ट्स होपेंगे बताया जा रहा है कि आर्थी के दौरान गुलाल उनाने की वज़़से आग खड़ गई, हाथसे की समय मंदर में हज़रोश्र धालू मौजू थे, आश्यंका जावती पताई, शिवा हरा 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 महादे मातु की जाए, चत जजनातन बैदिक धरम की जाए इस पूरी घटना को देखते हुए एक इनकारी टीम भी जमनेजिस्टिल इनकारी की घटन की गई है, जो कि तीन दिवस में होई है, उजयन से आठ मरीज रेफर होकर इंदौर पहुंचे हैं, जहें आरविंदू अस्पताल में इलाज चल रहा है, अस्पताल में आठ मरीज का इलाज चल रहा है, इनदौर कालेक्टर का बयान भी आया, डॉक्तरों की संख्या बढ़ाई जा सकती है, तो आठ मरीज रेफर की घटना की घटना कर इसे और इज़स में होई लॉग जो इनदौर रेफर की में बढ़ती हैं, और अरविंदू अस्पताल में इन इन सभी को भुर्ती कराया गया, इलाज यहां पर सभी का चल रहा है। तो वो सारी चीज़े चल रही है और सभी पेशेंट्स का पूरा डॉक्टर्स अपना भरभूर एलाज करें। पेली प्राद्मिक्ता है मरीजों का उप्चा है। ग्रह मंत्री चीज़े बहुत सारे मंत्रियों की फोना है। के अंदर सरकार के भी स्रीम ने कम से कम 5-6 बार में इससे बात किया है। स्वेम साफ स्वेम भी आ रहे हैं। और लगातार मैं साड़ेशे बज़े से मैं टच में था। उजयन में आग की घटना पर ग्रह मंत्री अमिर्शा का ट्वीट भी आया। केंद्रे ग्रह मंत्री अमिर्शा के द्वारा ये ट्वीट किया गया। उजयन हाथसे के जांच के आदेश दे दिये गहें। सीम डॉक्टर मोहन यादव ने आदेश दिये हैं। कापूर्या अन्य किसी केमिकल के कारण हाथसे की आश्यंका जुताई जा रही है। बड़ी घटना हो सकती थी लेकिन भगवान ने रख्षा की है। सीम ने ये बाते कहें हैं। गुलाल डालने के दौरान कापूर या अन्य किसी वज़र से आग भड़कना ये कारण हो सकता है। और भी क्या कुछ सीम ने कहा है वो आईए सुनते हैं। जो चांदी के दिवार लगी रहती है, परदे रहते हैं। उसको कपड़े से ठाट करके लंगों से वो खराब ने हो जाए। इसका गरवगर में प्रबंदन करते है। इस वहीं आर्टी के बाद जब ये गुलाल डाला गया है, तो आर्टी से ठाली पलती है, या कुण भपक या केमिकल से वो पता ने क्या कारण रहा है। तो अंदर गरवगर में प्रबंदन करते हैं, तो उन पुझारियों से मिलने के लिए इंदोर जा रहा है। इस आग के चपेट में आए और जलस गए जिनका इलाज उजयन प्रवगर में चल रहा है। ये तस्वीरें आप देखिए, यहाँ पर ये आग ने एकदम से विकाल रूप ले लिया, एकदम भड़कती गई आज और रही सारे लोग इसके चपेट में आए। दार के भोशाला में इन दौर हाई कोट के आदेश के बाद A.S.I. की टीम लगातार सर्वे कर रही है। A.S.I. की टीम ने चौथे दिन का सर्वे पूरा कर लिया है, हाला कि होली करते औहार होने के चलते मजदूरों को नहीं बुलाया गया था लेकिन A.S.I. की टीम और हिंदू मुस्लिम पक्षकार के लोग भोशाला के सर्वे के लिए मौजूद रहे। आज के सर्वे में मेजर्मेंट का प्रमुख कारे किया गया, बोशाला परिसर के 50 मीटर के दायरे में मेजर्मेंट किया गया, तो वहीं बोशाला मुक्टी यग्यके संयों जगोपल शेर्मा भी A.S.I. की टीम के साथ सर्वे में मौजूद रहे। कल मंगलवार की दिन निया मनुसार पूजा और हनुमान चालिसा का पाठ किया जाएगा कॉंग्रस से था सुप्रिया श्रिनेत के ट्वीट पर बीजेपी आईटी सेल के फ्रमोख आमेट मालविय ने रीट्वीट कर निशना साधा अब इद वालविय ने कॉंग्रस अध्याक्ष मलेकार जुन खडगे को टाक करते हुए श्रिनेत को पार्टी से निकाले या खुद इस्तिफा दे आपको बता दें कि सुप्रिया श्रिनेत ने मंडी से बीजेपी उमीदवार कंगना रनौत की एक फोटो लगाई है और लिखाए कि कोई बताएगा कि मंडी में क्या भाव चल रहा है हाला कि उन्होंने उसके नीचे बुरा नमानो खोली हेगा एक वीडियो भी लगाया है और इसी बीच मंडी से भाचपाव बीदवार कंगना रनौत ने कॉंक्रस नेता सुप्रिया श्रिनेत को जवाब दिया कंगना रनौत ने ट्वीड करते हुए लिखा प्रिय सुप्रिया जी एक कलाकार के रूप में अपने करियर के पिछले 20 सालों में मैंने हर तरह की बखिलाओं का धिर्दार निभाया कुईन में एक भुली भाली लड़की से लेकर धाकर में एक आकरशक जासूस तक मनी करने का में एक देवी से लेकर चंद्रमुखी फिल्म में एक राक्षस तक रज्जों में एक वैश्या से लेकर थलाईवी एक क्रांती कारी नीता अंतर हमें अपने बेटियों को पूर्वग्रहों के बंधनों से मुक्त करना चाहिए हमें उनके शरीर के अंगों के बारे में जिग्यासा से उपर उठना चाहिए और सबसे उपर हमें यौन कर्णियों के चनौती पूर्व जीवन या परस्थतियों को किसी प्रकार के दुर्वैवार या अफ्मान के रूप में उप्यों करने से बचना चाहिए हर महिला अपनी गरिमा की हगदार है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी अपनी दो दवसिया भूटान यात्रा पूरी कर चुके हैं और भारत वापस आ चुके हैं साथ ही उनकी यात्रा से जोड़ी कुछ तस्वीरें सामनी आई हैं हम आपको दिखा रहे हैं भूटान के राजा, जिगमे खेसर, नाग्याल, वांक्चुक ने लिंकाना पैलस में पीम मोधी के लिए एक विशेश डिनर का आयूजन किया था बता दे कि पीम मोधी ने इस दोरान वहां राजकुमारों के साथ कुछ शांदार पल भी साज़ा किये डिनर में राजा के साथ उनका परिवार और बच्चे भी मौझूब थे पीम मोधी ने राजा और उनके पूरे परिवार के साथ तस्वीरें भी खेचवागी रिवाजले के बैंकुट पोर्थाना चेत्र में उस समय हरकम मच गया जब पैट्रोल पंप पर पहुँचे कुछ यूफकों ने जबरन शराप पीने के लिए पैसे मांगे और पैसे नहीं मिलने पर मार्पीर करना शुरू कर दी तोड़ कोड़ की जिसकी सूचना विलते ही पोलिस भी मौके पर पहुँचे आरोपियों को पकड़ने का प्रयास किया लेकिन इस दौरान आरोपियों के घर की महिलाओं ने पोलिस को ही घेर लिया जिसके बाद एक यूवप ने चाकू से धाना प्रभारी बैंकोटपूर के उपर जानलिक भाहमला किया जने बचानी के प्रयास में आरकश्रक खायल होगा खंडबा के बात करेंगे चैगाफ देवी के वर्दमान जनिक में आग लगी है पंद्रा सो से अधे कपास की गठा में यह आग लगी मौके पर फिलहाल फाइब रिगेट की टीम फाइब रिगेट की घाडिया पहुच चुकी है आग से करोणों के नुकसान की भी आशेंका है महराश्र के मलकापुर के जैन परिवार की एमिल है जिसमें यह भीषन आग लगे तस्कीन देखे, तस्विर वो देखकर समझा जा सकता है कि कितनी भीषण आग रही हो गुवार आप देख रहे हैं कि इतना प्रयास किया जा रहा है उसके बाद भी दुमेंगा गुबार उटता जा रहा है बुर्हानपुर में पोलस ने अवैध शराब बरामत किये जमीन खोद कर निकाली गई अवैध शराब प्लास्टिक के टंकियों में ये शराब रखी गई थे 65 लीटर कच्छी महुआ शराब जब्द की गई महुआ लहान जब्द कियर नश्टर कर दिया गया अवैध शराब के खिलाफ कारवाई लगाता जा रहे है मध्यप्रदेश होली के रंग में डूबा हुआ है प्रदेश भर में होली का जश्न है लोग एक दुसरे को रंग लगा कर होली का त्योहार मना रखे हैं प्रदेश में होली के जश्न की आठ तस्वीरें आपके पुपाल उजयन ओच्छा मनसौर खंदवाल दुवाल वहीं दौर के राजबाडा पर होली का जबरदस्त माहोल दिखा पड़ी संख्या में लोग राजबाडा पहुंचे और जन्म कर होली खेले और आई अब देखेंगे टॉप ट्वेंटी फट्वा की अंजरिंग में लगी आग पंधरा सो से अधिक कबास की घठान में लगी आग आख से करोनों का नुक्सान